जय हिंद साथियों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि आखिरकार आरपीएफ एसआई और आरपीएफ कांस्टेबल में अभी तक टोटल कितने फॉर्म फिलअप हो चुके हैं, क्योंकि आज है सातवां दिन, आप लोगों को पता ही है चौदह तारीख को इसका नोटिफिकेशन आ गया था और पंद्रह अप्रैल से इसका फॉर्म फिलअप होना स्टार्ट हो गया था। तो आज इक्कीस अप्रैल, आज का लेटेस्ट अपडेट आप सभी लोगों को बताने वाले हैं। यदि आप रेलवे के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर सकते हैं और साथ में बेल आइकन भी ऑन कर लीजिएगा। और अगर आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट बुक का PDF चाहिए तो हमारा Telegram ग्रुप जाके ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे आपको बिल्कुल एकदम मुफ्त में PDF दिए जा रहे हैं। बहुत सारे बुक के कम से कम पच्चीस से तीस बुक होंगे, तो आप लोग जल्दी से जाके हमारा Telegram ग्रुप ज्वाइन कर ले, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है। तो यहाँ पे बात करें, हमारे एक सब्सक्राइबर ने अपना जो है रजिस्ट्रेशन नंबर सेंड किया था, तो यहाँ पे उनका कुछ ऐसा रजिस्ट्रेशन नंबर आया था। फिर उसके बाद में एक सेकंड सब्सक्राइबर ने यहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन नंबर सेंड किया था। तो दोनों लोगों का यहाँ पे हम लोग जूम करके इसको देखेंगे कि आखिरकार कैसे निकल रहा था, क्योंकि पिछली बार निकल रहा था यहाँ से कि कितना फॉर्म फिलअप हुआ, लेकिन अभी आज का जो है डेटा आपको दिखाने वाले हैं जो कि चौंकाने वाला है अपने आप में। इधर यहाँ छः से और इधर छः तक, ठीक है, यहाँ पे बराबर, यानी कि यहाँ पे छप्पन सौ चौंतीस फॉर्म फिलअप हुए थे और ये उसके पहले का डेटा है, सैंतीस सौ आठ फॉर्म फिलअप हुए, हुए थे कांस्टेबल में। एसआई का होता तो यस होता, लेकिन आज का जो डेटा आपको दिखाने वाले हैं यहाँ पे आप लोग देखिए, जैसा एक कैंडिडेट हमारे जो है ईमेल आईडी पे भेजे थे अपना यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर, इन्होंने अपना जो है फॉर्म फिलअप यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, एएलपी का भी किए हैं, टेक्नीशियन ग्रेड थ्री का भी किए हैं और यहाँ पे कांस्टेबल और एसआई दोनों का फॉर्म फिलअप किए हैं। जैसा कि आप लोगों को पता है कांस्टेबल के लिए सी आता है, एसआई के लिए यस आता है, इसमें दिया गया है। लेकिन यहाँ पे डाटा जब चौंकाने वाला आता है कि जितने भी इसमें अंक लिखे हुए हैं सब सेम है, कुछ भी चेंज नहीं है। अगर ये भाई साहब एडिट करके नहीं भेजे हैं, अगर ये वास्तविक में डेटा है तो ऐसे तो कोई नहीं निकाल पाएगा कि कितना अभी तक फॉर्म फिलअप हुआ है। ठीक है, आप लोगों को अच्छे से पता होगा कि अगर जब सेम है अंक तो उसमें कैसे डिफरेंट लगाया जा सकता है। हाँ, ये हो सकता है कि कांस्टेबल और एसआई का दोनों का फॉर्म उसी के बराबर पड़ गया हो, लेकिन यहाँ पे कुछ ऐसा डेटा निकल के नहीं आ रहा जैसा कि यहाँ पे पहले निकल के आ रहा था। आप लोग यहाँ पे जैसे आप लोग देखेंगे तो यहाँ पे निकल के आ रहा था छप्पन, छप्पन सौ चौंतीस फॉर्म और यहाँ पे सैंतीस सौ आठ, तो यहाँ पे डेटा निकल के आ रहा था। लेकिन यहाँ पे अब जो है लेटेस्ट अपडेट ये आप लोगों को बता रहे हैं कि नहीं निकल के आ रहा है। लेकिन जैसे इसको डिकोड कर लेंगे आप लोगों को अवश्य बताएंगे। आप लोग वीडियो के लास्ट तक बने रहे, इसके लिए धन्यवाद। और आप लोग वीडियो को भी लाइक कर लें और चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लें और Telegram ग्रुप भी जाके हमारा ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि वहाँ पे बहुत से लोग हैं इसका लाभ उठा रहे हैं, क्योंकि उनको फ्री ऑफ कॉस्ट PDF मिल रहे हैं। तो आप भी देरी मत करिए, जाके ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.